हेलो फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग। आज मैं आपको money plant के बारे में बताऊंगी। मेरे यहाँ दो तरह के money plant लगे हुए हैं, एक इंडोर है, एक बाहर आउटडोर में रखा हुआ है। तो ये जो इंडोर प्लांट जो रखा हुआ है, ये मेरे काफ़ी बड़ा लंबा था, करीब पाँच फुट करीब लंबा था। लेकिन क्या इसको कभी ऊपर कभी नीचे कभी इधर उधर करने से ये पूरा ख़राब हो गया। तो मेरे को ये समझ आया कि money plant को जैसे अपन एक जगह पर फिक्स कर दें तो ज़्यादा सही रहेगा। जैसे मेरे खिड़की के पास पड़ा है और फिर ऐसे करते करते वो बिल्कुल छोटा हो गया था। जैसे अभी है ना, इतना भी नहीं बचा। रही खही कसर मेरी दोईती आई थी, मेरे बेटी की बेटी, उसने मतलब पूरा निकाल के उसको और उसकी पूरी पत्तियाँ तोड़ दी थी। अब बच्ची है, खेल रही होगी, कुछ सोचा होगा और निकाल दी। तो आपको मैं ये दिखाना चाहती हूँ कि मतलब एक अपन छोटा सा टुकड़ा भी अगर money plant का लगाएं तो आराम से चल जाएगा। ये आप मेरा देख सकते हो, इसकी ये जो जो मैंने लगाई है ये कितनी पतली है, आप देखो। ये इतना सा टुकड़ा मैंने लगाया था और इसके बाद ये जो ऊपर से आई है ये अब ऊपर नहीं निकली है इसकी, बिल्कुल पतला सा आप देख लो ये, ठीक है। इसका भी सेम है, दो टुकड़े बचे थे उसको ही मैंने लगाया। आप देखो बिल्कुल पतली सी है और जो ऊपर आई है ये बड़ी है। तो मेरे को ये टास्क दिया गया था कि अगर टेरिस gardening करनी है तो पहले इस money plant को लगा के दिखाओ। तो मेरा money plant चल पड़ा। इसका ये पॉटिंग मिक्सचर तो मैं वही बनाती हूँ जो मेरे यहाँ भुड्डा मिट्टी है और मींगनियों की खाद डाली है। मैंने कोई वो कोकोपीट वो सब कुछ नहीं डाला है क्योंकि यहाँ मिलता भी नहीं था और मैंने डाला भी नहीं है। तो ये दो टुकड़े मैंने लगाए और अब आप देखो वो बच्ची आई थी मेरे डेढ़ साल पहले, टाइम ज़रूर लगा है मेरे को, लेकिन अब ये चल पड़ा। तो मेरे को ये टास्क मिली थी कि अगर ये दो टुकड़ों में से, छोटे छोटे टुकड़ों में से money plant लगा दो तो टेरिस गार्डन कर सकते हो। तो मैं इसमें पास हो गई। तो आप, और इसका एक सीक्रेट fertilizer है जो मैं आपको बताऊंगी। आप चाहे छोटे से छोटे या मर रहा है तो उसकी आप जगह चेंज मत करो, बस आप एक fertilizer दोगे तो उसमें आपका सारा काम हो जाएगा। उसके अलावा मैं इसमें कुछ भी नहीं देती हूँ। तो पहले मैं आपको मेरा आउटडोर का जो है वो दिखा देती हूँ।
फ्रेंड्स, ये मेरे आउटडोर का money plant है। आप देख सकते हो सेम साइज़ का गमला है, लेकिन ये अच्छा खासा, ये देखो आप ऊपर तक ये लगा हुआ है और मैंने ना इसमें कोई मॉस स्टिक वगैरह नहीं लगाई है। मैंने ये रस्सी के सहारे इसको बांधा है, आप देख सकते हो। ये मेरे, ये ऐसे डोरी को, सूतली की जो डोरी आती है ना, उसको चार पाँच लड़ी करके ऊपर में इस एंगल में, ऊपर एक एंगल में मैंने लगा के और ये जो बांस की ये डंड है उसमें लगा दिया, तो अच्छा खासा ये बढ़ रहा है। बस इसका क्या है फ्रेंड्स, मेरा ईस्ट फेसिंग मकान है तो यहाँ अच्छी खासी धूप आती है। जब मैंने स्टैंड बना के स्टैंड के ऊपर रख दिया और मेरे आप देख रहे हो इधर सामने अशोक का पेड़ लगा हुआ है, तो अशोक के पेड़ के कारण इसमें इतनी तेज़ धूप नहीं लगती है, तो इस कारण से ये अच्छा खासा हरा भरा है। अभी मैं इसको और ऊपर खींच के लगाऊं तो ये उस साइड में भी चला जाएगा। तो इसका एक ही सीक्रेट है फ्रेंड्स, जो मैं आपको मेरा ये रोज़ का प्लांट भी दिखा देती हूँ, रोज़ के फ्लावर, ठीक है। इसका एक ही सीक्रेट है, रात को आप दो चम्मच चाय पत्ती, फ्रेश चाय पत्ती, जैसे आपका प्लांट है उस हिसाब से, जैसे दो लीटर ले लो पानी और उसमें दो चम्मच चाय पत्ती डालो, फ्रेश डालनी पड़ेगी, और उसको अच्छे से बॉयल कर लो आप। बॉयल करके फिर उसको रख दो, रात भर में वो एकदम ठंडा हो जाएगा। तो वो fertilizer आप जब अपने money plant में दोगे तो आपका money plant भी मेरे money plant की तरह अच्छा खासा हेल्दी और जल्दी से बढ़ सकता है। money plant कई तरह के आते हैं, चार तरह के तो मैंने देखे हैं, मेरे पास तो दो ही तरह के, एक ये और एक जो अंदर है। एक पूरा ग्रीन भी आता है और कई बड़ी पत्तियों वाले कई आते हैं। तो बड़ी पत्ती का तो मेरे को तो ये समझ आया कि जब ज़मीन में लगाएंगे तभी बड़ी पत्ती हो पाएगी। फिर भी मेरे ऐसे सही साइज़ के आप देख सकते हो। और एक इसको धूप, ज़्यादा धूप नहीं चाहिए, कम ही चाहिए। लेकिन मेरा जो इंडोर पड़ा है उसको तो धूप मिलेगी नहीं कि क्योंकि वो उसकी फिक्स हो गई जगह। तो फ्रेंड्स, अगर आपको भी अपना money plant हेल्दी बनाना है तो आप चाय पत्ती को एक लीटर दो लीटर पानी में डाल के, जितना बड़ा आपका गमला है उस हिसाब से, मेरे बड़े हैं गमले तो मैं एक से ज़्यादा पानी ले लेती हूँ, फिर उसमें दो चम्मच टीस्पून वो डाल के उसको अच्छे से बॉयल करके रात को छोड़ देती हूँ। सुबह तक वो बिल्कुल ठंडा हो जाता है तो फिर मैं अपने money plant में डाल देती हूँ। तो इससे मेरा ये money plant इतने अच्छे हेल्दी रहे हैं। तो अगर आपको भी अपना money plant हेल्दी बनाना है और ऐसे बढ़ाना है उसको अच्छी हाइट में तो आप भी यही fertilizer यूज़ करें। Thank you friends, मेरा ये वीडियो आपको कैसा लगा आप ज़रूर बताना और मेरे वीडियो को अपने फ्रेंड सर्कल में, अपने रिलेटिव्स में, रिश्तेदार में शेयर करना और प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ताकि आगे मैं आपको रोज़ के बारे में और भी बहुत जो मेरे पास नॉलेज है वो मैं आपको अच्छे से दे सकती हूँ। एक ये देखिए मेरा ये बहुत सुंदर रोज़ का है और ये एडिनियम और ये सब आपको मैं दिखा देती हूँ। एक ये बालसम का, ये सेल्फ सीडलिंग हुई है और इसके आप फ्लावर देखो कितने सुंदर लग रहे हैं। तो फ्रेंड्स, अगर आपको भी अपने हेल्दी बनाना है money plant को या दूसरे भी जो प्लांट्स हैं तो उसकी भी मैं आपको अच्छी अच्छी नॉलेज दूँगी ताकि आपके <clears throat> plant healthy होगा। और एक ये प्लांट है रोज़ का फ्रेंड्स मेरे, ये ख़राब हो गया, अब मेरे को इसको निकाल के और दूसरा लगाना पड़ेगा। और ये मधुमाल, मधुकामिनी में भी फ्लावर आ रहा है। तो मेरे पास अच्छी खासी आपको मैं नॉलेज दूँगी। आप मेरे चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करें और जो gardening का सिलसिला है सीखने सिखाने का वो चलता रहे। Thank you friends, bye friends, happy gardening, thank you.